हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रशांत कुमार स्वागत करता हूं आज के the Hindu vocabulary session में। सेशन शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Heavens Classes को Subscribe करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आप लोगों को आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का फर्स्ट वर्ड है विटल। यह पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया reduce something in size, amount और extent by gradual series of steps, जिसका हिंदी होता है काटना। साइन हो गया इसका रिड्यूस, श्रिंक, ट्रिम और डिमिनिश। रिड्यूस का हिंदी हो गया कम करना, श्रिंक का हिंदी हो गया सिकोड़ना, ट्रिम का हिंदी हो गया काट छाट करना, डिमिनिश का हिंदी हो गया घटाना। एंटोनिम्स हो गया इंक्रीज, एक्सटेंड, डेवलप और राइज। इंक्रीज का हिंदी हो गया बढ़ोतरी, एक्सटेंड का हिंदी हो गया विस्तार, डेवलप का हिंदी हो गया विकसित करना, राइज का हिंदी हो गया वृद्धि। सेकेंड वर्ड है दोस्तों रेस्पाइट। यह पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। इसका मीनिंग हो गया a short period of rest और रिलीफ फ्रॉम समथिंग डिफिकल्ट और अनप्लीजेंट, जिसका हिंदी होता है मोहलत या आराम। साइन हो गया इसका ब्रेथिंग स्पेस, रेसेस, हाइटस और डिसकंटिन्यूएशन। ब्रेथिंग स्पेस का हिंदी हो गया विश्राम, रेसेस का हिंदी हो गया अवकाश, हाइटस का हिंदी हो गया खाली जगह, डिसकंटिन्यूएशन का हिंदी हो गया विराम। एंटोनिम्स हो गया कंटिन्यूएशन, कमेंसमेंट और गो। कंटिन्यूएशन का हिंदी हो गया विस्तार, कमेंसमेंट का हिंदी हो गया प्रारंभ, गो का हिंदी हो गया आगे बढ़ना। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों स्केप्टिसिज्म। यह पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। इसका मीनिंग हो गया an attitude of doubting that claims और स्टेटमेंट्स आर ट्रू और that something will happen, जिसका हिंदी होता है संदेहवाद या अविश्वास। साइन हो गया इसका डुबियसनेस, डाउटफुलनेस और डिसबिलीफ। डुबियसनेस का हिंदी हो गया संदेह, डाउटफुलनेस का हिंदी हो गया संशय, डिसबिलीफ का हिंदी हो गया अविश्वास। एंटोनिम्स हो गया बिलीफ और श्योरनेस। बिलीफ का हिंदी हो गया आस्था या विश्वास, श्योरनेस का हिंदी हो गया यकीन। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों कॉन्सेंसस। या पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। इसका मीनिंग हो गया ए जनरल एग्रीमेंट, जिसका हिंदी होता है सामंजस्य। साइन हो गया इसका एग्रीमेंट, कंकरेंस और एकॉर्ड। एग्रीमेंट का हिंदी हो गया समझौता, कॉन्करेंस का हिंदी हो गया सहमति, एकॉर्ड का हिंदी हो गया आपसी तालमेल या सहमति। एंटोनिम्स हो गया डिसएग्रीमेंट, डिस्कॉर्ड और डिसेंट। डिसएग्रीमेंट का हिंदी हो गया असहमति, डिस्कॉर्ड का हिंदी हो गया असामंजस्य या मतभेद, डिसेंट का हिंदी हो गया असहमत होना।
फिफ्थ वर्ड है दोस्तों ऑस्टेंसिबल। यह पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है। इसका मीनिंग हो गया स्टेटेड और appearing to be true but not necessary so, जिसका हिंदी होता है काल्पनिक या बनावटी। साइन हो गया इसका अपारेंट, सीमिंग और, और आउटवर्ड। अपारेंट का हिंदी हो गया आभासी, सीमिंग का हिंदी हो गया काल्पनिक, आउटवर्ड का हिंदी हो गया बाहरी। एंटोनिम्स हो गया जेन्युइन और रियल। जेन्युइन का हिंदी हो गया असली या वास्तविक, रियल का हिंदी हो गया असली। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों क्वीर। यह पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया स्पॉइल और र्यून एन एग्रीमेंट, इवेंट और सिचुएशन, जिसका हिंदी होता है बिगाड़ना या धोखा देना। साइन हो गया इसका डैमेज, इम्पेयर, रैक और स्मैश। डैमेज का हिंदी हो गया क्षति, इम्पेयर का हिंदी हो गया खराब करना, रैक का हिंदी हो गया नुकसान या बर्बादी, स्मैश का हिंदी हो गया नष्ट करना। एंटोनिम्स हो गया इन्हेंस और इम्प्रूव। इन्हेंस का हिंदी हो गया सुधार करना, इम्प्रूव का हिंदी हो गया सुधारना। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों रेटिसेंट। यह पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है। इसका मीनिंग हो गया not revealing one's thoughts और फीलिंग्स रिडली, जिसका हिंदी होता है कम बोलने वाला। साइन हो गया इसका रिजर्व्ड, विथड्रॉन, रेस्ट्रेंड और डिफिडेंट। रिजर्व का हिंदी हो गया अलग रखा हुआ, विथड्रॉन का हिंदी हो गया वापस लिया गया, रेस्ट्रेंड का हिंदी हो गया प्रतिरोध किया हुआ, डिफिडेंट का हिंदी हो गया संकोची या शर्मीला। एंटोनिम्स हो गया कम्युनिकेटिव, अनरिजर्व्ड और एक्सट्रोवर्टेड। कम्युनिकेटिव का हिंदी हो गया मिलनसार, अनरिजर्व्ड का हिंदी हो गया निष्कपट या साफ साफ बोलने वाला, एक्सट्रोवर्टेड का हिंदी हो गया मिलनसार। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों स्वीपिंग। या पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है। इसका मीनिंग हो गया वाइड इन रेंज और इफेक्ट, जिसका हिंदी होता है विस्तृत या व्यापक। साइन हो गया इसका एक्सटेंसिव, ब्रॉड, वाइड रेंजिंग और ग्लोबल। एक्सटेंसिव का हिंदी हो गया व्यापक या बहुत बड़ा, ब्रॉड का हिंदी हो गया विस्तृत, वाइड रेंजिंग का हो गया विस्तृत, ग्लोबल का हिंदी हो गया वैश्विक। एंटोनिम्स देखते हैं रेस्ट्रिक्टेड, लिमिटेड और पार्शियल। रेस्ट्रिक्टेड का हिंदी हो गया प्रतिबंधित, लिमिटेड का हिंदी हो गया सीमित, पार्शियल का हिंदी हो गया आंशिक।
नाइन्थ वर्ड है दोस्तों स्क्वैक। यह पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। इसका मीनिंग हो गया एक कंप्लेंट और प्रोटेस्ट, जिसका हिंदी होता है विरोध या आपत्ति। साइन हो गया इसका ऑब्जेक्शन, ग्राउस, वाइन और ग्राउच। ऑब्जेक्शन का हिंदी हो गया आपत्ति, ग्राउस का हिंदी हो गया बड़बड़ाना, वाइन का हिंदी हो गया कराहना, ग्राउच का हिंदी हो गया बड़ा बड़बड़ाना। एंटोनिम्स देखते हैं, कंप्लीमेंट, प्रेज, एडमायरेशन और एक्लेम। कंप्लीमेंट का हिंदी हो गया प्रशंसा, प्रेज का हिंदी हो गया प्रशंसा करना, एडमायरेशन का का भी हिंदी हो गया प्रशंसा करना, एक्लेम का हिंदी हो गया प्रशंसा। आज का लास्ट वर्ड है दोस्तों मॉर्फ। या पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया अंडरगो और cause to undergo a gradual process of transformation, जिसका हिंदी होता है रूपांतरण या परिवर्तन। साइन हो गया इसका ट्रांसफॉर्म, कन्वर्ट, मेटामॉर्फोज और ट्रांसम्यूट। ट्रांसफॉर्म का हिंदी हो गया परिवर्तन, कन्वर्ट का हिंदी हो गया परिवर्तन करना, मेटामॉर्फोज का हिंदी हो गया रूपांतरण, ट्रांसम्यूट का हिंदी हो गया बदलना। एंटोनिम्स हो गया मेंटेन, सस्टेन, प्रिजर्व और कीप। मेंटेन का हिंदी हो गया बनाए रखना, सस्टेन का हिंदी हो गया जीवित रखना, प्रिजर्व का हिंदी हो गया बनाए रखना और कीप का हिंदी हो गया पास रखना या बनाए रखना। तो यह था दोस्तों आज का the Hindu vocabulary session, जो आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए उपयोगी साबित हो सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो हमारे चैनल Heavens Classes को Subscribe करें, Like करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों अगले सेशन में। जय हिंद।